नमस्कार दोस्तों, technicalside चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। मेरा नाम है सनी और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं आप किसी का call recording kaise kar सकते हैं किसी भी एंड्रॉयड स्मार्टफोन में। बहुत ही सिंपल एंड बहुत ही ईजी ट्रिक्स बताऊंगा, वीडियो को प्लीज़ एंड तक ध्यान से देखना। तो चलते हैं वीडियो की तरफ शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखिए, call recording चालू करने के लिए आपको करना क्या है। पहले क्या होता था कि हम किसी एंड्रॉयड एप्लीकेशन को डाउनलोड करके उसके थ्रू हम कॉल रिकॉर्ड करते थे, बट उस केस में क्या होता है, कई बार अच्छे से call recording नहीं हो पाती है, सामने वाले का वॉइस रिकॉर्ड नहीं हो पाता है, सिर्फ आपकी ही वॉइस रिकॉर्ड होती है। लेकिन मैं आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा, आपके एंड्रॉयड स्मार्टफोन में ही एक ऐसी हिडन सेटिंग होती है जिसको आप इनेबल कर दोगे तो आपका फ़ोन में जो call recording होगा वो ऑटोमेटिकली होता रहेगा, या फिर आप जब भी आप मैनुअली उसमें टैप कर दोगे वो ऑटोमेटिक कॉल रिकॉर्ड हो जाएगा। तो उसके लिए सबसे पहले आपको करना है कि यहाँ पे जो फ़ोन का जो डायलर है आपको इसमें क्लिक कर लेना है और यहाँ पे आने के बाद मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पे सबसे ऊपर जो थ्री डॉट का निशान दिखाई दे रहा है आपको इसमें क्लिक कर लेना है। ठीक है, यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको कॉल सेटिंग ऑप्शन दिखाई देगा, आपको कॉल सेटिंग वाले में चले जाना है। कॉल सेटिंग जाने को में आने के बाद, कॉल सेटिंग में आने के बाद आपको यहाँ पे एक न्यू पेज ओपन को दिखाई देगा। यहाँ पे एक ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा होगा call recording का, आपको इस वाले ऑप्शन में सीधा क्लिक कर लेना है। इस वाले ऑप्शन में क्लिक करने के बाद देखिए हमारा मेन पेज यहाँ पे आ चुका है। यहाँ पे लिखा हुआ है डोंट रिकॉर्ड ऑटोमेटिकली। अगर आप इस वाले ऑप्शन में ऑन करते हैं तो जो कॉल रिकॉर्ड होगा वो ऑटोमेटिक रिकॉर्ड नहीं करेगा। आपको जब कॉल लगाओगे तो वहाँ पे एक कॉल रिकॉर्ड करने का ऑप्शन होगा, उसको आप टैप कर देना है तो आपका कॉल रिकॉर्ड होना शुरू हो जाएगा। दूसरा ऑप्शन है record record all calls automatically, यानी कि इस वाले ऑप्शन में अगर आप ओके कर दोगे तो इससे होगा क्या कि आपका जो कॉल है जब भी आप किसी को कॉल करोगे या फ़ोन आएगा आपके पास, ऑटोमेटिकली कॉल रिकॉर्ड होता रहेगा। तीसरा ऑप्शन आ रहा है रिकॉर्ड कस्टम कॉल्स ऑटोमेटिकली। अगर आप चाहते हैं कि मैं कोई पर्टिकुलर कॉल को रिकॉर्ड करना चाहता हूँ उस कस्टम तो मतलब यहाँ से सेलेक्ट करके, तो आप उस वाले ऑप्शन को आप इनेबल कर सकते हो। तो आप जिसको चाहोगे सिर्फ उसी को ही आपका कॉल रिकॉर्ड होता रहेगा। तो मैं यहाँ पे डोंट कॉल रिकॉर्ड ऑटोमेटिकली पे सेलेक्ट कर लेता हूँ, क्योंकि इस वाले ऑप्शन का मैं आपको बेनिफिट बता देता हूँ। सबसे पहले इसका फ़ायदा क्या है कि कई बार ऐसा होता है कि हम बहुत सारे कॉल को रिकॉर्ड करना नहीं चाहते हैं, बट फिर भी अगर आप इस वाले ऑप्शन में ऑन रखोगे तो ऑटोमेटिकली कॉल ऑन होता रहेगा, आपको पता भी नहीं चलेगा और आपका जो डाटा है वो भरता रहेगा। लेकिन डोंट रिकॉर्ड ऑटोमेटिकली में ये ऐसे कोई भी दिक्कत नहीं आती है। ठीक है, डोंट रिकॉर्ड ऑटोमेटिकली में होता है कि आप कॉल तो रिकॉर्ड ऑटोमेटिक करेगा ही, लेकिन जब आप चाहोगे तब वो करेगा। तो उस तरीके से आप बड़े ही आसानी से अपने फ़ोन की सेटिंग में जाके call recording को ऑन कर सकते हैं और इसका लुत्फ उठा सकते हैं। अब मैं आपको बता देता हूँ कॉल रिकॉर्ड करने के बाद आपको देखना कहाँ होता है। देखने के लिए आपको यहाँ पे फाइल मैनेजर होता है। फाइल मैनेजर में जाने के बाद यहाँ पर सबसे नीचे इंटरनल स्टोरेज में क्लिक कर देना है और यहाँ पे आने के बाद एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा, मैं आपको बता देता हूँ, जहाँ पे आपका कॉल रिकॉर्ड होता रहता है, वहाँ जाके आप कोई भी call recording सुन सकते हैं। तो यहाँ पे एक रिकॉर्डिंग का ऑप्शन आ रहा है, जब आप इसमें टैप करोगे तो आपको रिकॉर्ड वाले ऑप्शन में क्लिक करना है और कॉल वाले ऑप्शन में क्लिक करना है। अब इसके बाद यहाँ पे जो भी कॉल है वो सारा कुछ आपका रिकॉर्ड होने वाला कॉल रिकॉर्ड है, ठीक है। यहाँ पे जितने भी कॉल हैं सारे मैंने ऑटोमेटिकली कॉल रिकॉर्ड किया हुआ हूँ, आप यहाँ से जाके इजीली उसे सुन सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपने एंड्रॉयड स्मार्टफोन में कॉल रिकॉर्ड को ऑटोमेटिकली ऑन कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल एंड बहुत ही ईजी ट्रिक्स बताया हूँ। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको जरूर पसंद आएगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना और इस तरह के वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।